हमारे पास मैं आपको बताऊंगा, आप लोगों को शौक लगेगा, आप लोग हैरान हो जाओगे। हमारे पास एक हज़ार से ज़्यादा शॉप्स है जो पिछले 10 साल, 15 साल, 20 साल, 30 साल से लोगों ने वो ऑक्यूपाई किए हैं। उसके बाद वो लोग यहाँ पे जितने भी कमिश्नर कमिश्नर साहब हैं, रेवेन्यू ऑफिसर्स हैं, उनके पास आते हैं, जनाब मेहरबानी करके आप लोगों ने हमें शॉप्स दिए, हमें आप अलॉटमेंट दीजिए, जितना आपको पैसा भरना है वो पैसा आप ले लीजिए, उसके बाद जो मंथली आपको रेंट है वो रेंट हम आपको देंगे। आप इमेजिन करो, अगर एक शॉप हम 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख रुपए में देंगे, एक सेटलमेंट करेंगे। आज तक ये क्यों नहीं हुआ? इतने सारे कमिश्नर्स है, उसने उन, उन लोगों ने नहीं किया। अब हम क्यों बार बार मीडिया के सामने आते हैं? हमने ये सोचा कि हम अवाम की बात अवाम के सामने करेंगे, जनता की बात जनता के सामने करेंगे, क्योंकि आपको मालूम है पिछले कई महीनों से यहाँ पे काउंसिल लगती नहीं है। हमें जो मैंडेट दिया गया था, हमें लोगों के जो मसले मसाइल है, हमें इसलिए लोगों ने चुना था कि जो ये कॉरपोरेशन है, इस कॉरपोरेशन में हम जो बड़े बड़े इश्यूज़ है वो इश्यूज़ हम सॉर्ट आउट करेंगे, डिस्कस करेंगे उस पर। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ की अभी हमें ये भी पता चला, क्योंकि हमारे ऑनरेबल कॉरपोरेटर्स ने, हमारे ऑनरेबल डिप्टी मेयर साहब ने बार बार सरकार को लिखा कि यहाँ पे काउंसिल नहीं लगती है, तो सरकार टस से मस नहीं हो रही है। सरकार भी शायद इन्हीं के साथ है कि यहाँ पे शहर में तबाही हो, बर्बादी हो। तो इसलिए हमने डिसाइड किया, हम मैदान में आ चुके हैं, अब हम पीछे नहीं हटेंगे, हम अवाम की बात अवाम के सामने करेंगे। हफ्ते में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देंगे, अवाम के मसले उठाएंगे। जब तक कॉरपोरेशन नहीं लगेगी तब तक कॉरपोरेशन की बात हम यहाँ पे करेंगे। मैं कोई अकेला कॉरपोरेटर नहीं हूँ, मेरे साथ एक ग्रुप है, मेजॉरिटी ऑफ कॉरपोरेटर्स है। लेकिन बदकिस्मती वो इसलिए सामने नहीं आ रहे हैं कि उनको धमकाया जाता है, उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है, आधों को ये कहा जाता है कि आपकी सिक्योरिटी जो विड्रा की जाएगी। अब हमें ये समझ में नहीं आ रहा है कि सिक्योरिटी कौन प्रोवाइड कर रहा है, यहाँ के ऑनरेबल मेयर साहब कर रहे हैं कि यहाँ की सिक्योरिटी एजेंसी कर रहे हैं। वो भी हम देखेंगे, उसके बाद भी हम बात करेंगे किस किस को हमारे पास एविडेंस है, किसको कहा जाता है कि आपकी सिक्योरिटी हम विड्रा करेंगे, या आधों को ये लालच दी जाती है कि आप इसके साथ मत रहो, हम आपको सिक्योरिटी देंगे। बहरहाल हमें कहाँ कोई अपोजिशन यहाँ पे नहीं करनी, हम ऑनरेबल मेयर की जो चेयर है हम उसको एड्रेस करेंगे एज़ पर म्यूनसिपल एक्ट। जब काउंसिल लगती है, काउंसिल में हम कोई भी बात करते हैं, हम डायरेक्टली कमिश्नर साहब के साथ बात नहीं कर सकते, this is the municipal act. अगर कभी गलती से कोई उठता है, वो कहता है कि कमिश्नर साहब ऐसा हुआ, तो उसको ऑनरेबल मेयर साहब कहते हैं आप रिकॉर्ड निकाल सकते, सोशल मीडिया आप खोल सकते हो, आप देख सकते हो जितने भी हमारे यहाँ पे काउंसिल लगी, उसमें ऑनरेबल मेयर साहब कह रहे हैं कि नहीं, आप एज़ पर म्यूनसिपल एक्ट आप कमिश्नर को या किसी भी ऑफिसर को एड्रेस नहीं कर सकते हो, आप एड्रेस आपको करना है चेयर को।
तो मैं भी चेयर को एड्रेस करता हूँ, जो ऑनरेबल मेयर साहब बार बार क्यों, मुझे पर्सनल उसके साथ कुछ नहीं है, मुझे कोई गिला शिकवा जुनैद मुतू के साथ नहीं है, मुझे ऑनरेबल मेयर के साथ है जो भी कुर्सी पे बैठा है, क्योंकि मुझे म्युनिसिपल एक्ट के हिसाब से, हमने अगर यहाँ पे पढ़ा है लेकिन एक्ट के बारे में पता है, हम इनकी तरह बाहर पढ़ के नहीं आए हैं, ये बाहर पढ़ के आए हैं तब भी इनको एक्ट के बारे में कोई नॉलेज ही नहीं है। यहाँ पे आप मुझे बताइए कमिटीज़ है ही नहीं, कोई कमेटी यहाँ पे फंक्शनल नहीं है। अगर हम उस हिसाब से देखेंगे तो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन कभी भी डिसॉल्व हो सकती है। सेकंड, ये लोगों को धमकाता है, डराता है कि ये मैं कॉरपोरेशन को डिसॉल्व करूँ। डिसॉल्व इसके कहने पे नहीं होगी, उसका भी एक्ट है डिसॉल्व कैसे होती है। अगर डिसॉल्व करनी तो जम्मू वालों को भी डिसॉल्व करनी है। मेयर साहब कहते हैं मैं रिज़ाइन कर दूंगा तो बस कॉरपोरेशन डिसॉल्व हो जाए। जम्मू में तो हमारे ऑनरेबल मेयर और डिप्टी मेयर ने रिज़ाइन किया तो वहाँ पे कोई डिसॉल्व नहीं हुई है। अब मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अनफॉर्चुनेटली आज हमारे Srinagar म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के एक आ, सफाई कर्मचारी, आज मॉर्निंग में उसकी डेथ हुई है। सुबह मॉर्निंग में वो सफाई कर रहा था तो गाड़ी की वजह से एक गाड़ी उसको आई तो उसका डेथ हुई, ऑन स्पॉट उसकी डेथ हुई है। मैं आपके माध्यम से उनके घर वालों को बताना चाहता हूँ कि उनके इस दुख के साथ हम उनके साथ कॉरपोरेशन के सारे कॉरपोरेटर उनके साथ शाना बशाना खड़ा है। अल्लाह ताला उसके दुआ, अल्लाह ताला से दुआ गो है कि उसको मगफ़िरत करे। उसका नाम है फ़ेरोज़ अहमद, जिसकी डेथ हुई, अल्लाह ताला उसको मगफ़िरत करे। और मैं अपनी तरफ से अनाउंसमेंट कर सकता हूँ कि जो मेरी एक मंथ की सैलरी है वो मैं अभी सेक्रेटरी काउंसिल को भी लिखूँगा, एक मंथ सैलरी मैं उनकी फैमिली को दूंगा, क्योंकि वो बेचारा डेली वेज था, कंसोलिडेट था। मेरी अपनी तरफ से एक मंथ की सैलरी उसको, अल्लाह ताला उसको मगफ़िरत करे। आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जो आप लोगों ने सुना होगा कि हमारे जो सफाई कर्मचारी हैं उनके पास ना उनके पास ब्रूम्स है, ना उनके पास लाइम्स है, ना उनके पास ग्लव्स है, ना उनके पास यूनिफॉर्म है। समर यूनिफॉर्म उनको नहीं मिली तो विंटर्स की हम क्या बात करेंगे। वो जो शहर को सफाई करते हैं, जो इस शहर को गंदगी से बचाते हैं, उनको हमें जो चीज़ प्रोवाइड करनी है उनके पास वो है ही नहीं। जैसे आपने न्यूज़ में भी देखा होगा, दो तीन आप में से एक दो बंदों ने वो हाईलाइट भी किया था। उनके पास झाड़ू नहीं है, लाइम नहीं है, फिनाइल नहीं है। क्या वजह है? वजह यह है कि मैंने इससे पहले भी कहा था कि अगर काउंसिल लगती, हम काउंसिल में ये बोलते कि जो हमारी सफाई कर्मचारी है, जिसकी वजह से वो सफाई करे, वो चीज़ें उनके पास अवेलेबल है ही नहीं है। और उनकी जो सैलरी, वो सैलरी बनती, हम इस इंतज़ार में थे कि सरकार कब हमें बजट दे, सरकार कब हमें पैसा दे दे, हम उनकी सैलरी दे दें। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होती है ये एक लोकल गवर्नमेंट होती है। कुछ स्टेट्स में वो इस चीज़ का इंतज़ार नहीं करते हैं कि सरकार कब उनको बजट दे, सरकार कब उनको पैसे दे दे। वो यही से कुछ कॉरपोरेशन में हमारे हिंदुस्तान में ऐसे हैं जो यही से सरकार को बजट देते हैं। उसमें से एक एग्जांपल है मुंबई कॉरपोरेशन, आप देखो रेवेन्यू कितना लॉस हो रहा हो रहा है हमारे Srinagar म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में? मैं आपको बताता हूँ, हमारे पास जो शॉप्स है हुजूरी बाग में है, बटमालू में है, हमारे पास मैं आपको बताऊँगा, आप लोगों को शौक लगेगा, आप लोग हैरान हो जाओगे। हमारे पास एक हज़ार से ज़्यादा शॉप्स है जो पिछले दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, तीस साल से लोगों ने वो ऑक्यूपाई किए हैं। उसके बाद वो लोग यहाँ पे जितने भी कमिश्नर कमिश्नर साहब हैं, रेवेन्यू ऑफिसर हैं, उनके पास आते हैं, जनाब मेहरबानी करके आप लोगों ने हमें शॉप्स दिए, हमें आप अलॉटमेंट दीजिए, जितना आपको पैसा भरना है वो पैसा आप ले लीजिए, उसके बाद जो मंथली आपको रेंट है वो रेंट हम आपको देंगे। आप इमेजिन करो, अगर एक शॉप हम 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख रुपए में देंगे, एक सेटलमेंट करेंगे। आज तक ये क्यों नहीं हुआ? इतने सारे कमिश्नर्स है, उसने उन लोगों ने नहीं किया। आप कॉरपोरेशन किसको कहते हैं? कॉरपोरेशन यही होती है जब कॉरपोरेटर्स आते हैं, हम इलेक्टेड होते हैं, लोग हमें चुनते हैं, उसके बाद हम काउंसिल में एक कॉरपोरेटर हमारा रेजोल्यूशन डाल सकता है कि जनाब हमारे पास हुजूरी बाग में 200 शॉप्स है, 300 शॉप्स है, उनकी सेटलमेंट हम करेंगे, हम देखेंगे जो जेन्युइन है उनको हम अलॉटमेंट करेंगे, अलॉटमेंट देंगे। उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी डेथ हुई है, जिन्होंने यहाँ पे पैसे भरे, अभी तक उनको अलॉटमेंट नहीं मिली है। अब उनकी डेथ हुई है, शॉप्स कोई और चला रहा है, हमें उनके साथ सिंपल उनको बुलाना था। अब मैं आपको ये भी बताऊं, हमें उनको बुलाने की जरूरत नहीं, वो बार बार यहाँ आते हैं, वो गुजारिश करते हैं, वो कहते हैं जनाब हमारा रेवेन्यू यहाँ पे जनरेट होता है, हम कमर्शियल एक्टिविटी कर रहे हैं, ये जो कमर्शियल एक्टिविटी है, हमारे पास जो रेंट है आपकी पेंडिंग 10 साल से है, 15 साल से है, 20 साल से है, जो अलॉटमेंट चार्जेस है वो आप ले लीजिए। आप इमेजिन करो एक हज़ार शॉप Srinagar म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में है, वन थाउजेंड शॉप्स जिनकी अलॉटमेंट अभी तक हमने नहीं की है। अगर हमें कॉरपोरेशन कॉरपोरेशन कब बनती? जब कॉरपोरेटर्स होते हैं। हमारे ऑनरेबल मेयर साहब ने कौन सा कदम उठाया है, कौन सा प्लान बनाया है, कौन सी काउंसिल में डिस्कस किया है, जो करोड़ों नहीं, जो अरबों रुपया हमारा जाया हुआ है, लॉस हुआ है, वो आज की डेट पे भी हम उनके साथ अगर उनको बिठाए, उनके साथ सेटलमेंट करें, हमारे पास करोड़ों रुपया आएगा। वो पैसा हम इनको देंगे जो हमारी सफाई कर्मचारी है, जो हमारा अपनू अपना रेवेन्यू जनरेट हो जाएगा। उस रेवेन्यू जनरेट के बाद हम ये जो सफाई कर्मचारी है इनको हम मंथली हम सैलरी दे सकते हैं। इनके जो झाड़ू है, जो ब्रूम्स है इनके, जो इनके ग्लव्स है, जो इनकी यूनिफॉर्म है, उनके पास है ही नहीं।
ये जो मैं आपके सामने क्यों बता रहा हूं, मैंने आपको बोला ये चीज़ें हमें डिस्कस करनी थी काउंसिल में, लेकिन ये लोग सरकार को भी बेवकूफ़ बना रहे हैं, सरकार को भी पता नहीं क्या क्या करे। अब हमने डिसाइड किया है हम अवाम की बात अवाम के सामने करेंगे। मैं आपको बताता हूँ, ये कॉरपोरेशन ये एक ऐसा इदारा है, हम यहाँ पे एक हज़ार लोगों को जॉब दे सकते हैं, एक हज़ार लोगों को। हमें सरकार से बोलने की ज़रूरत नहीं है, हमें किसी भी इदारे से मांगने की ज़रूरत नहीं। मैं आपको बताऊंगा कैसे। हमारे पास यहाँ पे एक है, उसको बोलते हैं सैनिटेशन क्लब। वो ऑर्डर निकाला है यहाँ के कमिश्नर साहब से 2011 में, मुश्ताक साहब कमिश्नर थे। सैनिटेशन क्लब क्या होता है? सैनिटेशन क्लब में दो है, एक तो जो, जो हमारे फी कलेक्टर है और जो सफाई कर्मचारी, उनको सरकार के बजट के साथ कुछ नहीं है। वो लोग डोर टू डोर जाते हैं, वहां से फी कलेक्ट करते हैं, वो फिर यहाँ पे वो डिपॉजिट करते हैं। जब वो पैसा आता है उसी से उनकी सैलरी रिलीज होती है। मैं आपको कहता हूँ, हम बड़े बड़े दावे करते हैं कि हमें यहाँ पे जो यूथ्स है अनएम्प्लॉयमेंट है, हमें गवर्नमेंट से मांगने की ज़रूरत है। अगर हमारे ऑनरेबल मेयर साहब काबिल होते, जो बार बार कहते हैं मैं बाहर पढ़ के आया हूँ, अगर वो काबिल होते, हमने तब से आज तक कम से कम चार हज़ार यूथ Srinagar में उनको हमने एडजस्ट किया होता है यहाँ पे, और हमें सरकार को मांगने की ज़रूरत नहीं, इतना रेवेन्यू हमारे पास है। बटमालू में हमारे पास शॉप्स है, दो तीन सौ शॉप्स है, उनकी अलॉटमेंट अभी तक नहीं हुई है, वो रेवेन्यू लॉस हो रहा है। हमारे पास सिर्फ यहाँ पे लैम्बर्ट लाइन में जो टीजी रेंट्स हमने दिया है वो लॉस हो रहा है। ये हमें इस चीज़ का इंतज़ार नहीं करना है कि सरकार का बजट आएगा वो फिर हम इन सफाई कर्मचारियों को देंगे, नंबर एक। नंबर दो, इन्होंने यहाँ पे क्या किया है, इन्होंने यहाँ पे कुछ गाड़ियाँ प्राइवेट व्हीकल्स हायर किए हैं। प्राइवेट व्हीकल्स एक नंबर गाड़ी का है J K zero one A N nine seven nine seven, दूसरी व्हीकल है J K zero two C G dub triple nine two, गाड़ी तीसरी है J K zero two C M four six one eight, चौथी गाड़ी का नंबर है J K zero three four, fifth गाड़ी का नंबर है J K zero two C J eight two double one, और ये भी जम्मू की गाड़ियाँ हैं। आप किसी भी गवर्नमेंट इदारे में प्राइवेट व्हीकल को हायर नहीं कर सकते हो, या आप जो हमारा एक्ट है उसको आप वायलेशन करते हो, जो हमारे जो यहाँ पर हमारा लॉ है उसको आप वायलेशन करते हो। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये जो यहाँ के मुलाजिम हैं, यहाँ के जॉइंट कमिश्नर एडमिन साहब है, कमिश्नर साहब है, यहाँ के मेयर साहब है, ये समझ में नहीं आ रहा ये कौन सा लॉ पढ़ के आए हैं, ये कौन सा कानून पढ़ के आए हैं। ये जनाब Government of Jammu and Kashmir Office of the Transport Commissioner Chairman State State Transport Authority, इन्होंने क्लियर किया है, ये इनकी नोटिस है। इनका जो ट्रांसपोर्ट कमिश्नर है वो कहता है कि प्राइवेट व्हीकल हम किसी भी इदारे में हम हायर नहीं कर सकते हैं।
ये सीवीसी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का एक सर्कुलर है कि हम प्राइवेट व्हीकल्स यहाँ पे हायर नहीं कर सकते हैं। ऐसे जंप पोर्टल में भी अगर आपको कोई भी गाड़ी हायर करनी है किसी की डिपार्टमेंट की, आपको कमर्शियल गाड़ी हायर करनी है। क्यों? इसमें क्या रीज़न है? पहले हमें यही देखना है कि जिन लोगों के लिए इन्होंने गाड़ियां हायर की है, क्या वो एंटाइटल है इस चीज़ के लिए? आप लोग सरकार का पैसा कैसे ज़ाया करते हो? एक गाड़ी को आप फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ देते हो मंथली, एक स्कॉर्पियो, प्राइवेट स्कॉर्पियो को। इससे क्या होगा, जो हमारे यहाँ पे कमर्शियल व्हीकल्स है वो भी हमारे भाई है। कमर्शियल व्हीकल्स के व्हीकल्स के लिए उनको क्या करना पड़ता है, एक तो बेचारे उनको बैंक को ईएमआई देना पड़ता है, सेकंड उनको ईयरली एक टैक्स भरना पड़ता है जो कमर्शियल व्हीकल्स को होता है, वो प्राइवेट व्हीकल्स को नहीं होता है। उनकी जगह पहले तो आपको यहाँ पे गाड़ियों गाड़ियों को हायर करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जिन लोगों को आपने गाड़ियाँ दी वो एंटाइटल है नहीं। अब अगर आपने गाड़ियाँ दी है तो आपने कमर्शियल व्हीकल्स क्यों नहीं दी? ये तो एक स्कैम है, सीधी साधी एक स्कैम है। आप आप किसी कानून के तहत, किसी भी कानून के तहत आप प्राइवेट व्हीकल को हायर नहीं कर सकते हो। आप लोगों ने यहाँ पे जो सबसे अहम बात है, स्कैम कहाँ से है, इससे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने ये कहा कि Srinagar म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को 27 करोड़ रुपीस मिली है, हमने यहाँ पे हुपर्स हायर किए हैं। आपको मैं ये बताऊं कि वो गाड़ियां हमने छह महीने पहले हायर की है, छह महीने पहले, बिफोर सिक्स मंथ्स। वो गाड़ियां इसलिए हायर की, परचेज की गई थी ताकि वो डोर टू डोर जाए, वहां से गार्बेज को वो लिफ्ट करे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली छः महीने से वो गाड़ियाँ गोडाउन में पड़ी है, गैराज में पड़ी है। अब उनके टायर भी ख़त्म हो गए हैं, अब उनकी जो बैटरी है वो भी ख़त्म हो गई है, छः महीने से गाड़ी खड़ा है। ये पैसा आपने क्यों ज़ाया किया? आपको क्या मजबूरी थी गाड़ियाँ लाने के लिए? अगर आपको गाड़ियाँ लानी थी ट्वेंटी सेवन करोड़ रुपीज़ की, आप लोगों ने क्या किया, आप लोगों ने उसका एक टेंडर निकाला आउटसोर्स कि हमें जी 200 ड्राइवर्स को लगाने हैं। आप लोगों ने टेंडर निकाला है, सबने अपनी अपनी जो फॉर्मेलिटी उन्होंने की। वो टेंडर जिस बंदे को आए जो एलिजिबल था, उस बंदे ने शायद इनको पैसे नहीं दिए होंगे, इन्होंने वो टेंडर कैंसिल कर दिया है। पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कैसे ऑफिसर्स हमारे इस म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में, ये किसकी डायरेक्शन फॉलो करते हैं। ये पढ़े लिखे, अगर ये पढ़े लिखे होते तो क्या चूक हुई इनको कि इन्होंने वो टेंडर को कैंसिल कर दिया है। अब जब उन्होंने वो टेंडर कैंसिल कर दिया, फिर से रिटेंडर किया। अब जब रिटेंडर किया और एक बंदे को वो आ गया, अभी तक उसको दे नहीं रही है। ये किस चीज का इंतजार करे, वो कब इनके घर आ जाए, ऑफिस नहीं, कब इनके घर जाए, ऑनरेबल मेयर साहब के पास जाए या कमिश्नर साहब के पास जाए, यहाँ के फाइनेंशियल एडवाइजर के पास जाए, भाई साहब अगर मैं एलिजिबल हूँ इस टेंडर का, आप मुझे ये अलॉटमेंट इसकी क्यों नहीं दे रहे हो? शायद इस चीज़ का इंतज़ार करते कि पैसा मिले। करप्शन तो यही से स्टार्ट है ना। अगर आपकी फाइल कंप्लीट है, आप इनको क्यों नहीं दे रहे हो हाथ में? या अगर आपको फिर से रिटेंडर करना है, आपने।